हेलो दोस्तों, आज मैं एक नई रेसिपी लेके आई हूँ। आज हम बनाने जा रहे हैं Butter Garlic अंडा का रेसिपी। मैंने यहाँ पर चार अंडा ले रही हूँ। आपको ज़्यादा क्वांटिटी चाहिए तो ज़्यादा ले सकते हैं, कम बनानी है तो आप कम भी ले सकते हैं। मैंने एक बॉल पे यहाँ पर अंडा को इस तरह से निकाल के तैयार कर लूँगी। और मैंने यहाँ पर हाफ़ टी स्पून काली मिर्च पाउडर डाल दिया है। स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे। और मैं यहाँ पर Pizza sizzling डालूँगी हाफ़ टी स्पून। इसकी टेक्सचर और खुशबू बहुत ही टेस्टी लगेंगे, इसलिए मैं डाल रही हूँ। आपको पसंद हो तो डालिएगा, नहीं तो स्किप भी कर सकते हैं। और आप यहाँ पर चिली फ्लेक्स भी डाल सकते हैं, क्योंकि मैं यहाँ पर हरी मिर्च यूज़ करूँगी, इसलिए मैंने नहीं डाली है। अभी गैस पर हम पैन को गर्म करने के लिए रख देंगे। और यहाँ पर एक चम्मच और हाफ़ Oil डाल दूँगी इस तरह से। और जो अंडा हमने मिक्स करके रखी हुई थी, इसको हम इस तरह से यहाँ पर डाल देंगे। गैस का फ्लेम को हमें लो रखने होंगे और इसी तरह से पकने देंगे। इसके बाद हमें यहाँ पर इसको छोटे छोटे पीसेस में कट करने हैं। अब इसी टाइम पर हमें इसको इस तरह से मिक्स कर देंगे। मैंने यहाँ पर अंडा फ्राई करने के लिए Oil यूज़ किया है। आपको यहाँ पर Butter भी यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि Oil ज़्यादा चाहिए, इसलिए मैंने यहाँ पर Oil में ही यूज़ किया है। और इसी तरह से हमें फ्राई करेंगे एक मिनट तक अच्छे से इस तरह से मिक्स करते हुए और छोटे छोटे पीसेस में कट कर लेंगे। ये देखिए एक मिनट हो गई है, अभी गैस का फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और इसको एक प्लेट में निकाल के यहाँ पर रख देंगे। अभी इसको यहाँ पर रखने के बाद इसको थोड़ी सी अच्छी टेस्टी लाने के लिए मैंने यहाँ पर और पैन पे Butter डाल दिया है। Butter को थोड़ी सी मेल्ट होने देंगे। और मैंने यहाँ पर 10-12 पीस गार्लिक को चॉप करके रखी हुई थी, इसको यहाँ पर डाल देंगे इस तरह से। इसके बाद मैं यहाँ पर हरी मिर्च ले रही हूँ, थोड़ी सी स्पाइसी करने के लिए मैंने यहाँ पर चार हरी मिर्च को चॉप करके लिया है। बच्चों को खिला रही तो आप हरी मिर्च को स्किप कर सकते हैं। और इसी तरह से इसको अच्छे से भून लेंगे हल्की ब्राउन होने तक। अभी मैं यहाँ पर डाल रही हूँ दूध, इसको उबाल के रखी हुई थी, रूम टेम्परेचर दूध है, इसको यहाँ पर डाल देंगे, थोड़ी सी क्रीमीनेस आएँगे। और मैंने यहाँ पर हाफ़ टी स्पून कॉर्नफ्लोर लिया है और एक चम्मच पानी डाल के इसको मिक्स करके यहाँ पर डाल दिया है। थोड़ी सी क्रीमी भी लगेंगे और देखने में भी अच्छे लगते हैं, खाने में भी टेस्ट बनेंगे। इस तरह से मिक्स करके एक मिनट तक हमें मीडियम फ्लेम करके इसको भून लेंगे इस तरह से। ये देखिए थोड़ी सी थिकनेस हो गई है और मैंने यहाँ पर तीन चार चम्मच और दूध को डाल दिया है। कम लगे तो आप भी डाल सकते हैं। उसके बाद हमें यहाँ पर अंडा जो फ्राई करके रखी हुई थी इसको यहाँ पर डाल देंगे। इसी तरह से मिक्स करेंगे।
इतनी अच्छी लग रही है देखने में, इतनी टेस्टी भी लग रहे हैं। आपको पसंद हो तो यहाँ पर चीज़ भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं तो बोल दूँगी आपको कि यहाँ पर चीज़ डालनी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि चीज़ का ही टेक्सचर दे रहे हैं यहाँ पर। और मैं यहाँ पर कोरिएंडर लीव्स डाल रही हूँ। इस तरह से डालने के बाद मिक्स करेंगे अच्छे से। देखिए, देखने के टाइम में भी इतने टेस्टी लग रहे हैं, बहुत ही अच्छे लगेंगे। आप इसी टाइप से एक बार बना के खाएगा, आपको बहुत ही पसंद आएँगे। और आपको ये मेरा रेसिपी अच्छे लगे तो प्लीज़ लाइक और कमेंट, सब्सक्राइब भी ज़रूर कर दीजिएगा। और नई वीडियो के साथ मैं फिर आऊँगी, तब तक के लिए बाय बाय।